हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Sparsh Classes में। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपकी दिवाली बहुत ही अच्छी रही होगी, लेकिन अब आपको अपनी स्टडी को स्टार्ट कर देना है क्योंकि बहुत ही कम टाइम रह गया है आपके UPTET के एग्ज़ाम के लिए, और इस कम टाइम में आपको एक स्मार्ट स्टडी करने की ज़रूरत है। तो ये मत सोचिए कि सब कुछ पढ़ लिया जाए, ये सोचिए क्या इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए वो पढ़ा जाए, क्योंकि लास्ट डेज आपके लिए गोल्डन डेज की तरह होते हैं। तो ये आपका ये मान लीजिए पूरी साल की मेहनत आपकी अलग होती है और जो लास्ट टाइम की मेहनत होती है वो आपकी अलग होती है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपका एक इम्पोर्टेंट टॉपिक नेशनल पार्क। आपने पिछले साल के पेपर में देखा होगा कि नेशनल पार्क से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। तो इस टॉपिक को हम मतलब इतने अच्छे से कर लेंगे कि इससे अगर क्वेश्चन आता है तो इस वीडियो में आपका वो क्वेश्चन कवर हो जाएगा। और लास्ट में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस भी रखे गए हैं जिससे कि आप अपना इवैल्यूएशन कर सकें और ये देख सकें कि आपने पूरी क्लास में कितना कुछ सीख लिया है। तो स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो को। तो अब बात करते हैं जो हमारा नेशनल पार्क होता है वो क्यों बनाया जाता है। तो जो आपका नेशनल पार्क होता है वो आपके जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया जाता है। तो आगे समझते हैं। आगे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाते हैं आपके स्टार्टिंग के। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ लिया जा सकता है कि सबसे पहला नेशनल पार्क आपका कौन सा था। तो जो आपका फर्स्ट नेशनल पार्क है वो आपका था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। ये कहाँ पर है आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क? आपका उत्तराखंड में है और ये आपका सबसे पहला नेशनल पार्क था। तो आपसे एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसका जो पहला नाम था वो क्या था? तो उसका जो पहला नाम था वो हेली नेशनल पार्क था। तो क्या था? हेली नेशनल पार्क था। और एक और लेटेस्ट क्वेश्चन जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं एग्जाम में पूछे जाने के, क्योंकि ये लेटेस्ट है, जो आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है इसका नेम बदल के अभी हाल फिलहाल में ही चेंज किया है, इसलिए एग्जाम में आने के संभावनाएं हैं। जो इसका नेम है वो बदला गया है, वो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि क्या बदला गया है, क्या नेम अब आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का रखा गया है। तो आपको याद रखना है सबसे पहला नेशनल पार्क जो है वो आपका कौन सा है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जो कहाँ पर है? आपका उत्तराखंड में है। और इसका पहला नाम क्या था? हेली नेशनल पार्क था। और नया नाम आप कमेंट में बताएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब पॉइंट ही समझ लीजिए आपके लिए। तो नेक्स्ट आपका आ जाता है लार्जेस्ट नेशनल पार्क। सबसे पहले हमने पढ़ा सबसे पहला नेशनल पार्क तो भाई हमारा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क हो गया है, तो इसको तो हमने याद कर लिया। माइंड में फिक्स करने के लिए आपको नोट करना पड़ेगा, तो अपनी नोटबुक और पेन लेके बैठिए। ये मत सोचिए सिर्फ मैम बोल रही हैं तो हम सुनते रहेंगे और हमारा हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको कॉपी में नोट करना पड़ेगा। जब आप नोट करते हैं तो नोट करने से आपके माइंड में वो चीज़ें नोट होती हैं, तो इसलिए नोट ज़रूर करें। नेक्स्ट है आपका लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है? तो जो आपका लार्जेस्ट नेशनल पार्क है वो आपका हेमिस नेशनल पार्क है। कौन सा नेशनल पार्क है? हेमिस नेशनल पार्क है, जो कहाँ पर है? हमारा लद्दाख में है। और देखिए जिस पे स्टार लगा रही हूँ उसको तो आप ज़रूर ही नोट करना। तो ये दोनों पॉइंट पे स्टार लगा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो लार्जेस्ट नेशनल पार्क हमारा हेमिस नेशनल पार्क जो कि लद्दाख में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क, ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इंपॉर्टेंट तो सभी है, क्योंकि जब आपके लिए वीडियो में कंटेंट डाला है तो कहीं ना कहीं से सर्च करके जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपके लिए बनाई है। बट इस, इसमें से भी अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट ढूंढना चाहते हैं वो हम आपको बताते रहेंगे। तो जो स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है वो आपका है South Button Island National Park, जो आपका कहाँ पर है? अंडमान निकोबार में है। कहाँ पर है? अंडमान निकोबार में है आपका सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क, जिसे आप South Button Island National Park बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है हमारा? तो आपको पता रहना चाहिए सबसे पहला नेशनल पार्क आपका जिम कॉर्बेट था, सबसे लार्जेस्ट नेशनल पार्क आपका कौन सा था? हेमिस नेशनल पार्क, और स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क आपका था South Button Island National Park. आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन है फर्स्ट मेराइन नेशनल पार्क, जो आपका सबसे पहला मेराइन नेशनल पार्क है वो क्या है? वो है आपका Gulf of Kutch national park. क्या है? Gulf of Kutch national park आपका फर्स्ट मेराइन नेशनल पार्क है। देखिए ये थोड़ा आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा एक तरह से लर्न करने वाली चीज़ें हैं, तो ये आपको याद करना है। अब आपकी मर्ज़ी है आप किस तरीके से इसे याद करते हैं। आप वीडियो को रिपीट करके सुन रहे हैं तो भी आपको फ़ायदा होगा, आप साथ के साथ नोट करते चल रहे हैं तो भी आपको बेनिफिट मिलेगा। तो आपको नोट भी करना है, ये कंपलसरी है आपके लिए। फर्स्ट मेराइन नेशनल पार्क आपका क्या हो गया? Gulf of Kutch national park हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बन जाता है फ्लोटिंग नेशनल पार्क, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फ्लोटिंग नेशनल पार्क आपका कौन सा है? आपका है केबुल लमजाओ नेशनल पार्क। तो ये आपका कौन सा है? फ्लोटिंग नेशनल पार्क। तो फ्लोटिंग नेशनल पार्क हमसे पूछ लिया जाता है, तो ये आपका केबुल लमजाओ नेशनल पार्क है जो आपका मणिपुर में है। कहाँ पे है? मणिपुर में है। तो आपसे ज़रूरी नहीं है, आपसे ऐसे भी पूछ सकते हैं कि मणिपुर में कौन सा नेशनल पार्क है और ऑप्शन में आपको फ्लोटिंग नेशनल पार्क दे दिया जाए, या आपसे पूछा जाए फ्लोटिंग नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है, ऑप्शन में आपको सारे स्टेट दे दिया जाए, या पूछ सकते हैं कि आपसे कि केबुल लमजाओ नेशनल पार्क कहाँ पर है। तो ये क्वेश्चन आपसे तीनों तरह से पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है, तो आपको ये याद होना चाहिए मणिपुर में है। नेक्स्ट है आपका लद्दाख में हेमिस नेशनल पार्क, हमने पढ़ ही लिया है, आई थिंक लास्ट में पढ़ा था, यही है। लार्जेस्ट नेशनल पार्क हमारा हेमिस नेशनल पार्क है जो हमारा लद्दाख में है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए अब हम स्टेट वाइज देखते चलेंगे, मतलब जहाँ भी हमारे नेशनल पार्क हैं वो हम देखते चलेंगे। तो ये हमारा अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर आपके कौन कौन से नेशनल पार्क हैं। अभी हमने पढ़ा था अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है, जिसे हम क्या कहते हैं, South Button Island National Park. क्या बोला था? South Button National Island Park. ये देखिए, ये हमने यहाँ पे अभी पढ़ा था कि सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क हमारा कहाँ पर है? अंडमान निकोबार आइलैंड में हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है। तो ये अंडमान निकोबार के अंदर इम्पोर्टेंट तो हो ही जाता है। साथ के साथ अब ये देखिए, याद करने का तरीका देखिए, जितने भी बटन नाम से आते हैं, देखिए middle Button Island, North Button Island, South Button Island, तो ये तो आपकी याद करने की ट्रिक हो जाती है। जो बटन वाले हैं वो सब किस में आएंगे? अंडमान निकोबार आइलैंड में आएंगे। एक्स्ट्रा में क्या चीज़ें हैं? महात्मा गांधी नेशनल पार्क हुआ, रानी झांसी मेराइन नेशनल पार्क हुआ, आपका मेराइन नेशनल पार्क हुआ। वैसे ये बहुत कम पूछे जाते हैं। इसमें से आपका जो इम्पोर्टेंट है या तो फिर आपका महात्मा गांधी हो जाता है या फिर आपका रानी झांसी मेराइन नेशनल पार्क हो जाता है। तो आपको याद रखना है अंडमान निकोबार में जितने भी बटन वाले हैं वो आपके किस में आएंगे? अंडमान निकोबार में आएंगे नेशनल पार्क। और एक्स्ट्रा में और कौन से हैं? महात्मा गांधी और रानी झांसी मेराइन नेशनल पार्क आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो अब हम देखते हैं हमारा आंध्र प्रदेश नेशनल पार्क, मतलब आंध्र प्रदेश में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट हैं।
तो सबसे पहला आपका नेशनल पार्क है पापी कोंडा नेशनल पार्क और दूसरा आपका है श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क। तो ये दोनों नेशनल पार्क आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं और जो ज़्यादातर आपसे पूछ लिया जाता है वो पापी कोंडा नेशनल पार्क है, जो आपको ज़रूर याद रखना है। तो आंध्र प्रदेश में आपका कौन सा नेशनल पार्क आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, वो है आपका पापी कोंडा नेशनल पार्क। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। तो साथ के साथ नोट ज़रूर करते चलें। तो अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में हमारा कौन सा नेशनल पार्क है जो हमसे पूछा जाएगा, तो वो है आपका नामदफा नेशनल पार्क। नामदफा नेशनल पार्क है जो आपका अरुणाचल प्रदेश में है। कौन सा? नामदफा नेशनल पार्क। नेक्स्ट है आपका असम। असम के नेशनल पार्क आपसे काफ़ी पूछ लिए जाते हैं। तो असम के नेशनल पार्क में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका काजीरंगा और मानस नेशनल पार्क। तो काजीरंगा नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? काजीरंगा आपसे काफ़ी बार पूछा जाता है TET एग्जाम में। तो असम में आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है और मानस नेशनल पार्क है। और आप बताएंगे कि काजीरंगा नेशनल पार्क किसके लिए है, तो ये कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि काजीरंगा नेशनल पार्क किसके लिए है, यहाँ पे क्या पाया जाता है। तो असम के अंदर आपके तीन आ जाते हैं, एक तो डिब्रू सिखाओ नेशनल पार्क आता है, एक आपका काजीरंगा आता है और एक आपका मानस आता है। तो काजी मानस आपको याद रखना है असम के लिए, काजी मानस असम। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा बिहार। बिहार में हमारा है वाल्मीकि नेशनल पार्क हमारा बिहार में है। तो ये आपका एक ही इम्पोर्टेंट है बिहार के लिए, बिहार वाल्मीकि को आपको याद रखना है। बिहार में कौन सा नेशनल पार्क है आपका? वाल्मीकि नेशनल पार्क आपका बिहार में है। नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ में कौन से आपके नेशनल पार्क हैं? तो आपका है एक तो है आपका गुरु घासीदास नेशनल पार्क, एक है आपका इंद्रावती नेशनल पार्क और एक है आपका कंगर वैली नेशनल पार्क। तो इसमें आपकी ये दोनों इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। एक तो आपका गुरु घासीदास, ये भी आपका छत्तीसगढ़ में है, और एक इंद्रावती। तो इंद्रावती और गुरु घासीदास नेशनल पार्क जो है ये आपका कहाँ पर है? ये आपका छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में ये आपका नेशनल पार्क है। और बिहार में आपका कौन सा है? वाल्मीकि नेशनल पार्क है। तो ये आपको याद रखने होंगे और साथ के साथ नोट करते चलिए, मैं बार-बार आपको बता रही हूँ जिससे कि आप इन मार्क्स को ना खोएं। और देख लेना एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है हमारा गोवा का नेशनल पार्क बताइए। तो गोवा का जो नेशनल पार्क है वो आपका है मोलेन नेशनल पार्क। ये आपका इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है और पूछा भी नहीं जाता है गोवा से रिलेटेड, बहुत कम ही है, मैंने तो देखा नहीं है अभी। अब आ जाते हैं गुजरात। तो गुजरात आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है, गुजरात से पूछा जाता है। तो सबसे पहला आपका जो गुजरात का इम्पोर्टेंट है वो है आपका गिर नेशनल पार्क, जो किसके लिए है, जो आपके ये रहता है टाइगर्स वगैरह के लिए। तो गिर नेशनल पार्क आपका गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात में आपका कौन सा नेशनल पार्क है? गिर नेशनल पार्क है। दूसरा आपका मराइन नेशनल पार्क कहाँ पर है? ये भी आपका गुजरात में है। मराइन नेशनल पार्क कहाँ पर है? गुजरात में है, जिसे आप गुल्फ ऑफ कच्छ नाम पे जानते हैं। दूसरा आपका वंसदा नेशनल पार्क कहाँ पर है? ये भी आपका गुजरात में है। तो आपको मेनली याद रखना है आपका गिर नेशनल पार्क और मराइन नेशनल पार्क जो आपका गुजरात में है, ये आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। गिर नेशनल पार्क और मराइन नेशनल पार्क मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ जिससे आपको वीडियो के साथ ही याद हो जाए। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा है हरियाणा। तो जो हमारा हरियाणा है इसमें कौन सा नेशनल पार्क है आपका? इसमें आपका है एक तो आपका सुल्तान नेशनल पार्क और एक है आपका कालेसर नेशनल पार्क। तो हरियाणा में ये दोनों नेशनल पार्क आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं और इससे हरियाणा से भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो इसलिए इसका इतना इम्पोर्टेंट रोल नहीं है, बट आपके लिए फिर भी डाल दिया कि अगर आ जाए एग्जाम में तो आपको पता हो। तो कालेसर नेशनल पार्क और सुल्तान नेशनल पार्क आपका हरियाणा में है। नेक्स्ट है आपका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में आपके कौन से नेशनल पार्क हैं? तो हिमाचल प्रदेश में आपका इम्पोर्टेंट हो जाते हैं आपका great Himalaya national park, Himachal से ग्रेट हिमालय याद रखिए, और इंदर किला नेशनल पार्क भी आपका हिमाचल प्रदेश में है, और आपका पिन वैली नेशनल पार्क भी आपका हिमाचल प्रदेश में है, और आपका सिंबलबरा नेशनल पार्क भी आपका हिमाचल प्रदेश में है, और खीर गंगा नेशनल पार्क भी आपका हिमाचल प्रदेश में है। तो जो आपको इसमें से याद रखना है वो इम्पोर्टेंट है आपके लिए ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क और आपका इंदर किला नेशनल पार्क और आपका पिन वैली नेशनल पार्क। तो, तो आपको याद रखना होगा हिमाचल प्रदेश में आपका एक तो इम्पोर्टेंट हो गया ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, दूसरा आपका इंदर किला नेशनल पार्क और तीसरा आपका पिन वैली नेशनल पार्क। ये तीन नेशनल पार्क आपके हिमाचल प्रदेश के लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में हमारा है, हमारा दाचीगाम नेशनल पार्क जो है ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो कौन सा है? दाचीगाम नेशनल पार्क हमारा इम्पोर्टेंट हो जाता है। और इसे अब आप बताएंगे ये जो दाचीगाम नेशनल पार्क है ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर को यहाँ से हटा दीजिए क्योंकि अब इसका रोल अलग है। तो दाचीगाम नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है इसे आप बताएंगे। झारखंड, झारखंड में आपका हो जाता है बेतला नेशनल पार्क। कौन सा? बेतला नेशनल पार्क आपका झारखंड में हो जाता है। नेक्स्ट आ जाते हैं आपका कर्नाटक। कर्नाटका में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं आपके इम्पोर्टेंट? जैसे आपका नागरहोल नेशनल पार्क है, ये आपका कर्नाटक में है और ये आपका इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा। जैसे आपका बांदीपुर नेशनल पार्क है, ये आपका कर्नाटक में है और ये भी आपका एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो नागरहोल नेशनल पार्क हुआ, बांदीपुर नेशनल पार्क हुआ या आपका बनरघट्टा नेशनल पार्क हुआ, ये आपके इम्पोर्टेंट है कर्नाटक के लिए। और ये जो अंशी नेशनल पार्क और कुद्रेमुख नेशनल पार्क ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, बट बांदीपुर, बनरघट्टा और नागरहोल कर्नाटक, करना से ना आ गया याद, करना से ना, नागरहोल आ गया। बांदीपुर बनरघट्टा एक जैसे से लग रहे हैं, बांदी से बन उसमें भी आ रहा है, उसमें भी बन आ रहा है, तो ये भी कर्नाटक में आ जाएगा। तो ये तीनों आपको कर्नाटक के लिए याद रखने हैं, इससे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। तो बात करते हैं, अगर केरला की बात की जाए तो केरला में हमारे दो नेशनल पार्क हैं जो मोस्ट इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। जैसे आपका पेरियर नेशनल पार्क है और आपका साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। वो कहाँ पर है? साइलेंट वैली और पेरियर नेशनल पार्क आपका केरला में है। तो आप एक चीज़ से याद कर सकते हैं इसे, जब हम प्रेयर करते हैं, प्रेयर हम बिल्कुल साइलेंट रह के करते हैं, लाइक हम मौन धारण कर लेते हैं, कुछ ऐसे मन में भगवान से मांग रहे हैं तो साइलेंट रह के करते हैं प्रेयर। तो यहाँ पे प्रेयर याद रखिए, इसे पेरियर की जगह प्रेयर याद रखिए। हम प्रेयर कैसे करते हैं? साइलेंट रह के करते हैं। तो साइलेंट प्रेयर कहाँ पे होती है? केरला में होती है, ये आप याद रखेंगे। आगे बात करते हैं, आगे हमारा मध्य प्रदेश के कुछ हमारे पार्क हैं, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं। जैसे आपका मध्य प्रदेश में सबसे पहला आपका बांधवगढ़ नेशनल पार्क, कौन सा? बांधवगढ़ नेशनल पार्क आपका मध्य प्रदेश का इम्पोर्टेंट है।
दूसरा आपका पेंच नेशनल पार्क आपका इम्पोर्टेंट है, कान्हा नेशनल पार्क इम्पोर्टेंट है, माधव नेशनल पार्क इम्पोर्टेंट है, सतपुड़ा नेशनल पार्क इम्पोर्टेंट है और वन विहार नेशनल पार्क आपका इम्पोर्टेंट है। और सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क जो आपके आपको मिलते हैं वो मध्य प्रदेश में ही मिलते हैं। तो आपको याद रखना है ये सारे ही इम्पोर्टेंट हैं, इनसे पूछा जा सकता है। तो Pench national park, Kanha national park, Madhav national park, Satpura national park, Van Vihar national park, Bandhavgarh national park, ये सभी आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं। कहाँ देखने को मिलते हैं? मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं। तो देखिए कुछ याद करने का सोचते हैं कि इसे आप कैसे याद कर सकते हैं। तो देखिए कान्हा, कान्हा जी, हम कान्हा जी हमारे घर में रहते हैं, लड्डू गोपाल होते हैं, उनके सर पे हम एक पैंच लगाते हैं मोर का, तो ये पैंच से याद हो गया, कान्हा पैंच हो गया। माधव, माधव कहीं ना कहीं हम भगवान को महादेव याद करते हैं, महादेव भी कहीं ना कहीं अवतार होते हैं किसी ना किसी भगवान का, ऐसे ही कहते हैं कृष्ण, कृष्ण शिव, इनका किसी का कोई वो नहीं है, सब एक जैसे हैं। तो कहीं ना कहीं पैंच, कान्हा, माधव को आप याद करके रख सकते हैं मध्य प्रदेश में। सतपुड़ा हो गया, वन विहार हो गया, ये थोड़ा डिफरेंट है। देखिए अब हमें याद करना है किसी ना किसी तरह से, हमें खुद को ही अपनी स्ट्रेटजी बनानी होती है कि कैसे हम याद करेंगे। मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ जिससे कि आपको ये याद हो जाए कि मध्य प्रदेश में आपका बांधवगढ़, इंदिरा पैंच, कान्हा और आपका सतपुड़ा, वन विहार नेशनल पार्क, ये सभी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपका महाराष्ट्र में कौन सा है? महाराष्ट्र में आपका है तदोबा नेशनल पार्क। कौन सा है? तदोबा नेशनल पार्क आपका महाराष्ट्र का है, या फिर आपका Sanjay Gandhi national park, Borivali national park. ये आपका इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, मणिपुर में आ जाइए, मणिपुर आपका इंपॉर्टेंट है। मणिपुर में आपका केबुल रमजाओ नेशनल पार्क है, ये हमने सबसे पहले पढ़ा था, और सिरोही नेशनल पार्क है, ये भी आपका मणिपुर के अंदर आता है। काबुल रमजाओ नेशनल पार्क या आपका सिरोही नेशनल पार्क, ये कहाँ पर है? आपका मणिपुर में है। आगे आ जाते हैं, आगे आपका है मेघालय में आपका कौन सा नेशनल पार्क है? मेघालय में आपका नोकरेक नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? मेघालय में है। कौन सा? नोकरेक नेशनल पार्क आपका मेघालय में है। मिजोरम में कौन सा नेशनल पार्क है? मिजोरम में है आपका मुरलिन नेशनल पार्क। कौन सा है? मुरलिन नेशनल पार्क आपका मिजोरम में है। और उड़ीसा में आपका कौन सा नेशनल पार्क है? सिमलीपाल नेशनल पार्क, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो सिमलीपाल नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? आपका उड़ीसा में है।
नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं राजस्थान में, ये भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। राजस्थान के आपके अंदर आता है रणथंभौर नेशनल पार्क और आपका सरिस्का नेशनल पार्क। कौन सा? रणथंभौर नेशनल पार्क और आपका सरिस्का नेशनल पार्क, ये आपका राजस्थान में आता है, और डेजर्ट नेशनल पार्क, तीनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो राजस्थान में आप याद रखेंगे आपका रणथंभौर नेशनल पार्क, आपका सरिस्का नेशनल पार्क और आपका डेजर्ट नेशनल पार्क, ये आपका कहाँ पर आते हैं? राजस्थान में आते हैं। नेक्स्ट आपका सिक्किम का भी इम्पोर्टेंट है कंचनजंगा नेशनल पार्क, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपको याद रखना है। सिक्किम में आपका आ जाता है कंचनजंगा नेशनल पार्क, हमारा सिक्किम के अंदर है। तो सिक्किम का कौन सा नेशनल पार्क है? कंचनजंगा नेशनल पार्क आपका हो जाएगा। तमिलनाडु में देखते हैं तो तमिलनाडु में देखिए एक आपका है इंदिरा गांधी अन्नामलाई नेशनल पार्क। तो जो इंदिरा गांधी अन्नामलाई नेशनल पार्क है ये आपका कहाँ पर है? ये आपका तमिलनाडु में है। और दूसरा मुदामलाई मुदुमलाई नेशनल पार्क, ये भी आपका तमिलनाडु में है। तो इंदिरा गांधी अन्नामलाई नेशनल पार्क और मुदुमलाई नेशनल पार्क ये आपको कहाँ मिलेगा? नीचे तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आपका है लद्दाख में आपका कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क जो है ये आपका कहाँ पर है? ये आपका लद्दाख में है। अब कहाँ पर है? लद्दाख में आपका कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क है। और हेमिस नेशनल पार्क से रिलेटेड एक क्वेश्चन मैंने अभी आपको और बताया था, वो भी आप बताएंगे क्या बताया था हेमिस नेशनल पार्क से रिलेटेड। नेक्स्ट देखिए उत्तर प्रदेश में आपका इंपॉर्टेंट एक यही नेशनल पार्क हो जाता है, दुधवा नेशनल पार्क। अगर उत्तर प्रदेश में ये आ जाता है तो आपके लिए बहुत इजी होना चाहिए। और उत्तर प्रदेश से रिलेटेड भी कुछ फैक्ट क्वेश्चन हम आपको कराएंगे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो उत्तर प्रदेश में आपका जो नेशनल पार्क है वो आपका कौन सा है? दुधवा नेशनल पार्क आपका उत्तर प्रदेश में है, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट आपका उत्तराखंड की बात करी जाए तो उत्तराखंड आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इसके अंदर सबसे पहले तो आप कॉर्बेट नेशनल पार्क देख चुके हैं, उत्तराखंड के अंदर आता है। गंगोत्री नेशनल पार्क भी उत्तराखंड के अंदर आता है। गोविंद नेशनल पार्क भी आपका उत्तराखंड के अंदर आता है। नंदा देवी नेशनल पार्क भी आपका उत्तराखंड के अंदर आता है। और राजा जी नेशनल पार्क हो गया आपका, Valley of flower national park ये भी उत्तराखंड के अंदर आता है। तो देखें उत्तराखंड में ये सारे के सारे ही आपके लिए इम्पोर्टेंट है। अब आपको किस तरह से याद रखने हैं वो आप देख सकते हैं कि Gangotri, Govind, Nanda, Rajaji, valley of flower, Corbett national park. तो कॉर्बेट नेशनल पार्क तो आपको याद ही हो गया स्टार्टिंग से, उत्तराखंड में है। गंगोत्री भी उत्तराखंड में याद करिए, गोविंद भी उत्तराखंड में है, नंदा देवी भी, राजाजी भी, वैली ऑफ फ्लावर्स उत्तराखंड को ही कहा जाता है। तो ये दो क्वेश्चन तो आपको पहले से ही पता होंगे, एक तो कॉर्बेट नेशनल पार्क, एक वैली ऑफ फ्लावर्स, ये दोनों को तो याद करना ही नहीं है। अब आपको याद करना है गंगोत्री, गोविंद, नंदा, राजाजी। गंगोत्री, गोविंद, नंदा, राजाजी आप जब एक बार पढ़ेंगे तो आपको माइंड में आ जाएगा। जब क्वेश्चंस आपसे हम डिस्कस करेंगे तो देखना आपको माइंड में खुद आंसर आ जाएंगे कौन कौन से पार्क हमने पढ़े थे। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप नोट भी कर लीजिए साथ साथ। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा है वेस्ट बंगाल के अंदर कौन से नेशनल पार्क हैं। तो वेस्ट बंगाल के अंदर आपका बुक्सा नेशनल पार्क आपका इम्पोर्टेंट है, गोरुमारा नेशनल पार्क आपका इम्पोर्टेंट है, जल्दापारा नेशनल पार्क आपका इम्पोर्टेंट है, न्योरा वैली नेशनल पार्क भी आपका इम्पोर्टेंट है, सुंदरबन नेशनल पार्क भी इम्पोर्टेंट है। तो ज़्यादातर आपसे सुंदरबन पूछ लिया जाता है। तो सुंदरबन नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? वो आपका वेस्ट बंगाल में है। ऐसे ही बुक्सा नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? वो भी आपका वेस्ट बंगाल में है। तो ये कुछ पांच आपके इम्पोर्टेंट हैं और इनमें से भी मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके कौन से हैं? सुंदरबन नेशनल पार्क और आपका बुक्सा नेशनल पार्क। अभी भी कहूँगी कि आप साथ के साथ नोट करके चलिए, जिससे कि आप लास्ट टाइम में रिवाइज कर सकें उसे, आपके पास कंटेंट हो अवेलेबल। और आप जब खुद से नोट करते हैं तो आपके माइंड में चीज़ें रहती हैं। तो वीडियो को पॉज करिए और नोट करिए साथ के साथ। आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमने यहाँ तक डिस्कस किया है आपसे, अभी अब हम आगे आपसे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती है, इतना तो आप कर ही सकते हैं। और लाइक भी करिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर भी करिए। बहुत काम की वीडियो है, आपके एग्जाम में ज़रूर काम आएगी है। अगर आपने ये नेशनल पार्क पढ़ लिए तो इसका मतलब नेशनल पार्क से रिलेटेड क्वेश्चन आप कर लेंगे। तो आइए आगे अब क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो अब हम आपसे डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चंस। इससे क्या होगा, आप इवेल्युएट कर पाओगे कि आपने पूरी क्लास में कितना कुछ कवर किया है और उससे आपके क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब देखिए, ऐसा भी होता है कि हम चीज़ें पढ़ लेते हैं बट जब हम क्वेश्चंस देखते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हमारे माइंड में आंसर दो आते रहते हैं। तो वो हमें नहीं करना है, हमें ऐसा करना है कि क्वेश्चंस को देखते ही हम बता दें कि हाँ ये वाला नेशनल पार्क तो यहाँ पर है। तो स्टार्ट करते हैं, आगे देखते हैं। तो आगे आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, इन 2016 Kanchenjunga national park was inscribed in UNESCO world heritage site. These national park is located in. तो देखिए, इस पूरे क्वेश्चन को आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इतना बताना है जो आपका कंचनजंगा नेशनल पार्क है ये कहाँ पर लोकेटेड है। तो हमने आपको बताया था, जब पढ़ाया था आपको, तो ये बताया था कि कंचनजंगा आपका इम्पोर्टेंट है। ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है, आपका सिक्किम में है, आपका असम में है या आपका त्रिपुरा में है। तो आपके पास फाइव सेकंड का टाइम है, तो आप अपना आंसर बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो इसका आपका आंसर हो जाता है सिक्किम। तो ये आपको याद रखना है और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो कंचनजंगा नेशनल पार्क है ये आपका सिक्किम में है। तो सिक्किम के अंदर आपका कंचनजंगा आपको ज़रूर याद रहना चाहिए, अगर एग्जाम में आ जाए तो आप कर पाएँ। आगे देखते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन है Bandhavgarh national park is located in which state. जो आपका बांधवगढ़ नेशनल पार्क है ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो हमने आपसे जब आपको पढ़ाया था, बांध करके याद करवाया था कुछ, तो आपको याद आना चाहिए ये कहाँ पर है, महाराष्ट्र में है, मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में है या फिर गुजरात में है। तो फाइव सेकेंड का टाइम आपको दिया जाता है और कमेंट बॉक्स में अपने आंसर आप ज़रूर करें। तो इसका हमारा आंसर हो जाता है मध्य प्रदेश। जो आपका बांधवगढ़ नेशनल पार्क है ये आपका मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Kaziranga national park in which state. जो आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आपके पास ऑप्शन में मध्य प्रदेश है, गुजरात है, अरुणाचल प्रदेश है और आपके पास असम है। तो इन चारों में से कौन सा आपका सही आंसर होगा ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो काजीरंगा नेशनल पार्क को बताना है आपको, सोच लीजिए, बहुत ही ध्यान से बताना क्योंकि ये एग्जाम में रिपीट होके पूछा जाता है, तो ये आपका गलत होना ही नहीं चाहिए। तो फाइव सेकेंड का टाइम आपको देते हैं।
तो इसका आपका आंसर हो जाता है असम। क्या हो जाता है? असम में आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है। और इससे रिलेटेड मैंने आपको एक होमवर्क दिया है, जो ये काजीरंगा नेशनल पार्क है, ये किसके लिए है? जो ये नेशनल पार्क बनाया गया है, ये किसके लिए बनाया गया है, कौन मतलब किसको प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है, ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्योंकि अगर आप इससे रिलेटेड कुछ भी चीज़ें सर्च करेंगे तो चार चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, और जब आपको देखने को मिलेंगी तो ये पक्का हो जाएगा कि अगर काजीरंगा से क्वेश्चन आया तो आप उसे कर पाएंगे। तो इसलिए आपको होमवर्क में दिया जाता है। आगे देखते हैं, आगे आपका क्वेश्चन है Bandipur national park is situated in. जो बांदीपुर नेशनल पार्क है या फिर कह सकते हैं बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, कहाँ पर है वो? केरला में है, तमिलनाडु में है, आपका कर्नाटक में है, आपका आंध्र प्रदेश में है। तो ये चारों ऑप्शन आपके पास हैं, आपको चुनना वह है जो आपका सही आंसर है। तो ये पढ़ाया हुआ है अभी आपको, बांदीपुर नेशनल पार्क याद करिए। टाइम मिलता है आपको फाइव सेकेंड का। तो जो आपका सही आंसर है वो हो जाता है आपका कर्नाटका। जो कर्नाटका है वहाँ पर आपका बांदीपुर नेशनल पार्क सिचुएटेड है। कौन सा सिचुएटेड है? बांदीपुर नेशनल पार्क आपका कर्नाटक में सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है establishment in 1936 in India first national park. तो ये क्वेश्चन तो किसी से भी गलत होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको यही बताया था कि सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है, और नेशनल पार्क से रिलेटेड दो तीन बातें और बताई थी जो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन है आपके पास बांधवगढ़ नेशनल पार्क, नेक्स्ट है इंद्रावती नेशनल पार्क, नेक्स्ट है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और नेक्स्ट है गिर नेशनल पार्क। तो आंसर आपको बताना है जो आपका सही आंसर है। तो national park, first national park याद करिए, फर्स्ट नेशनल पार्क कौन सा है आपका। तो फाइव सेकंड का टाइम आपको मिलता है सोचने के लिए। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपको याद रखना है, ये आपका सबसे पहला नेशनल पार्क है। और ये कब स्टेब्लिश हुआ था, एक और क्वेश्चन बन जाता है, 1936 में आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है स्टेब्लिश हुआ था।
और एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, इसका जब पहले नाम था वो क्या था? हेली नेशनल पार्क था। और एक क्वेश्चन और आपको आगे मिलेगा कि अब इसका नाम हाल फिलहाल में बदलकर क्या रख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, we can find the Ranthambore national park in. जो रणथंबोर नेशनल पार्क है ये हम कहाँ देखने को मिलता है? राजस्थान में देखने को मिलता है, गुजरात में देखने को मिलता है, महाराष्ट्र में देखने को मिलता है या फिर उत्तराखंड में देखने को मिलता है। तो जो आपका रणथंबोर नेशनल पार्क है, सोच के बताइए इसका सही आंसर आपका क्या होगा। तो ऑप्शन आपके पास मिल ही गए हैं, तो टाइम मिलता है आपको फाइव सेकेंड का सोचने के लिए। तो इसका आपका सही आंसर हो जाता है राजस्थान। तो रणथंबोर भी आपका रॉ से स्टार्ट हो रहा है और राजस्थान भी आपका रा से स्टार्ट हो रहा है, तो इसको तो आप कनेक्ट भी कर सकते हैं, राजस्थान रणथंबोर, राजस्थान रणथंबोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the endangered Asiatic lion can be found in which national park. जो एंडेंजर्ड एस्थेटिक लॉयन हैं वो कौन से नेशनल पार्क में आपके मिलते हैं? तो काजीरंगा नेशनल पार्क में मिलते हैं, आपके रणथंबोर नेशनल पार्क में मिलते हैं या आपके गिर नेशनल पार्क में मिलते हैं। तो ये आपको बताना है। चलिए ये क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए देते हैं, जिससे कि आप जब सर्च करें तो आपको कुछ ना कुछ इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिले जो आपके काम भी आए। तो ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है और कमेंट में आप इसके आंसर ज़रूर बताएंगे। और एक बात ज़रूर कहूँगी, अगर आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया जा रहा है तो साथ के साथ उसको ज़रूर सर्च करके कमेंट बॉक्स में लिखिए, क्योंकि अगर आप लिखेंगे और आप सर्च करेंगे तो आपको उससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन और एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगे और वो क्वेश्चन आपका कभी एग्जाम में गलत होगा ही नहीं, क्योंकि आपने वो करके देखा है उस चीज़ को, तो आपके माइंड में फिट हो जाएगा। तो इसलिए आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ गया आपका वो वाला क्वेश्चन कि जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसका पहला नाम क्या था? अर्लियर नाम बोला है जो मैंने अभी आपको बताया, तो इसको तो मतलब टाइम देने की जरूरत ही नहीं है। तो इसका आंसर आपका क्या है? हेली नेशनल पार्क है। जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसका पहला नाम हेली नेशनल पार्क है और सब आपके कट गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सतपुरा नेशनल पार्क आपका कहाँ पर लोकेटेड है? कौन सा पार्क? सतपुरा नेशनल पार्क आपका कहाँ पर लोकेटेड है? जो आपका सतपुरा नेशनल पार्क है इसके लिए ऑप्शन है आपके मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़। तो आपको टाइम दिया जाता है फाइव सेकेंड का और सही आंसर आप बताएंगे।
तो जो आपका सतपुरा नेशनल पार्क है, ये आपका मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। और आपको मैंने बताया था कि मध्य प्रदेश में आपके सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलते हैं। तो सतपुरा नेशनल पार्क भी आपका मध्य प्रदेश में है। आगे बढ़ते हैं। We can find the Nanda Devi national park. Nanda Devi national park आपका कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है, मेघालय में है, उत्तराखंड में है, असम में है। तो सही आंसर आपको बताना है, टाइम मिलता है आपको फाइव सेकेंड का। तो इसका सही आपका आंसर होता है उत्तराखंड। तो जो आपका नंदा देवी हुआ या आपका राजा जी नेशनल पार्क हुआ और कुछ भी आपको बताए थे, ये सब आपके कहाँ आ जाते हैं? ये आपके आ जाते हैं उत्तराखंड में। और वैली ऑफ फ्लावर हुआ, वो भी आपका उत्तराखंड में आता है। तो ये कुछ चीज़ें आपको याद रखनी होंगी। आगे क्वेश्चन है आपका, Mahatma Gandhi marine national park आपका कहाँ पर है? कौन सा है? Mahatma Gandhi marine national park situated in. जो Mahatma Gandhi marine national park है, ये आपका कहाँ पर सिचुएटेड है? तो आपके पास ऑप्शन में आपको मिल जाता है Lakshadweep island, Andaman and Nicobar, Dadra and Nagar Haveli और दमन एंड दीव। तो देखिए, आपको मैंने बताया भी था, मतलब चलो आप पहले आंसर बताइए, टाइम मिलता है आपको फाइव सेकेंड का। तो आपका इसका जो आंसर है वो आंसर करेक्ट हो जाता है आपका अंडमान एंड निकोबार। देखिए, अंडमान और निकोबार से रिलेटेड मैंने आपको नेशनल पार्क बताए थे जो आपके इम्पोर्टेंट होते हैं, जिसमें एक महात्मा गांधी बताया था और तीन नेशनल पार्क आपको वो बताए थे जिनमें बटन आ रहा है, साउथ बटन, नॉर्थ बटन, इस तरह से थे। तो बटन आपको याद कराया था, महात्मा गांधी आपको याद कराया था और एक और आपको याद कराया था। तो ये सब आपके कहाँ पे आ जाते हैं? आपके अंडमान निकोबार में आ जाते हैं। तो आपको याद रखना है Mahatma Gandhi marine national park कहाँ पर है? अंडमान निकोबार में है। और एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो आपका सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है? बताया था आपको स्टार्टिंग में, वो भी आपका अंडमान एंड निकोबार में है। कौन सा है? साउथ बटन करके है, जो आपका सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Simlipal national park is located in which state? जो सिमलीपाल नेशनल पार्क है ये आपका किस स्टेट में लोकेटेड है? तो जो सिमलीपाल के ऑप्शन है आपके उड़ीसा में लोकेटेड है, आपका झारखंड में लोकेटेड है, या फिर आपका छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है, या फिर आपका उत्तराखंड में लोकेटेड है। तो आप देखिए, आप जब भी क्वेश्चन देखते हैं तो ऑप्शन को बहुत ध्यान से देखा करें और सोचा करें कि आपने कहाँ क्या चीज़ पढ़ी थी और क्या आपके आंसर में सही हो सकता है। तो सिमलीपाल हमने पढ़ा था तो कहाँ पढ़ा था? तो ऑप्शन करेक्ट बताइए, जो आपका करेक्ट आंसर है उसे बताइए कमेंट बॉक्स में आंसर करके। टाइम मिलता है आपको फाइव सेकेंड का। तो आपका इसका सही आंसर हो जाता है उड़ीसा। कौन सा हो जाता है? उड़ीसा आपका सही आंसर हो जाता है। जो सिमलीपाल नेशनल पार्क है वो आपका उड़ीसा में लोकेटेड है। कहाँ पर है? उड़ीसा में आपका सिमलीपाल नेशनल पार्क लोकेटेड है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, where is Sundarban national park is located? जो आपका सुंदरबन नेशनल पार्क है ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो आपके पास ऑप्शन है, एक तो अरुणाचल प्रदेश है, एक आपका बिहार है, एक आपका उत्तर प्रदेश है, एक आपका वेस्ट बंगाल है। तो आपका सही आंसर क्या होगा ये आप कमेंट में बताएंगे। टाइम मिलता है आपको कुछ फाइव सेकेंड्स का। तो इसका आपका सही आंसर हो जाता है वेस्ट बंगाल। क्या हो जाता है सही आंसर? वेस्ट बंगाल आपका सही आंसर हो जाता है सुंदरबन नेशनल पार्क का। और वेस्ट बंगाल में हमने आपको बहुत सारे नेशनल पार्क पढ़ाए थे, तो वेस्ट बंगाल हुआ या मध्य प्रदेश हुआ या फिर आपका असम हुआ या फिर आपका सिक्किम हुआ, इन सब के जो नेशनल पार्क हैं, गुजरात हुआ, राजस्थान हुआ, ये कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनके नेशनल पार्क आपको ज़रूर याद रखने हैं। तो आपका West Bengal Sundarban national park सही हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन आपका आ ही गया, the smallest national park in India, जो आपका सबसे छोटा नेशनल पार्क है वो कौन सा है? आपके पास ऑप्शन है साउथ बटन, सही आंसर हो जाएगा तो आपको पता ही है। तो साउथ बटन नेशनल पार्क आपका सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है, जो आपका कहाँ पे देखने को मिलता है आपको? ये आपको देखने को मिलता है आपका अंडमान एंड निकोबार में आपको ये वाला नेशनल पार्क देखने को मिलता है। और अंडमान निकोबार में मैंने आपको याद करने का यही बताया था, जो बटन से रिलेटेड नेशनल पार्क है या फिर आपका महात्मा गांधी नेशनल पार्क है, ये सब आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the largest national park in India. जो सबसे बड़ा मतलब लार्जेस्ट नेशनल पार्क आपका इंडिया का कौन सा है? आपका गिर नेशनल पार्क है, आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, या आपका इंद्रावती नेशनल पार्क है, या फिर आपका हेमिस नेशनल पार्क है। तो जो लार्जेस्ट नेशनल पार्क है वो आपका ऑप्शन आपको बताना है करेक्ट कौन सा होगा। तो फाइव सेकंड का टाइम आपको दिया जाता है। तो लार्जेस्ट नेशनल पार्क आपका है हेमिस नेशनल पार्क। कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क आपका लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। अब जैसे आपका आंसर करेक्ट है हेमिस नेशनल पार्क। अब एक चीज बताइए, जो ये गिर नेशनल पार्क है ये कहाँ पर है? ये आपका गुजरात में है। कहाँ पर है? ये जो गिर नेशनल पार्क है ये आपका गुजरात में है। और ये जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है ये कहाँ पर है? ये आपका उत्तराखंड में है। तो ये आपको ऐसे पता होने चाहिए। तो ऑप्शन के साथ भी आप चेक करा करिए कि आपको कौन-कौन से नेशनल पार्क याद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the state which is the highest number of national park in India. कौन सा स्टेट है जिसमें आपके सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क देखने को आपको मिलते हैं? पहला ऑप्शन है आपके पास असम, इसकी स्पेलिंग ठीक कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका मध्य प्रदेश, नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश और नेक्स्ट है आपका महाराष्ट्र। तो देखिए अभी मैं आपको एक क्वेश्चन याद दिला देती हूँ। मैंने आपको बताया था कि जो आपका उत्तर प्रदेश है वहाँ पे आप ज़्यादातर एक ही नेशनल पार्क देखते हैं जो आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है, या आपका एक यही नेशनल पार्क है इंपॉर्टेंट, वो कौन सा है? दुधवा नेशनल पार्क। कौन सा नेशनल पार्क है आपका? दुधवा नेशनल पार्क करके है जो आपका इम्पोर्टेंट है। तो ये आपको इसके लिए याद रखना है। बेशक क्वेश्चन अलग है पर हम मतलब अपने ऑप्शंस को भी चेक करते रहते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर आप बताइए कि कौन से स्टेट में आपके सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलते हैं। तो ऑप्शन आपको दिखा दिए हैं, पाँच सेकंड का टाइम आपको दिया जाता है। तो आपका इसका आंसर है मध्य प्रदेश। ये मैंने आपको बता भी दिया था पहले कि जो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलते हैं वो मध्य प्रदेश है। देखिए फिर से बता देती हूँ, जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट हैं जिनके नेशनल पार्क आपको पता होने चाहिए। एक तो आपका मध्य प्रदेश हो गया, एक आपका उत्तर प्रदेश हो गया, एक आपका असम हो गया, एक आपका सिक्किम हो गया, एक आपका गुजरात हो गया, एक आपका राजस्थान हो गया, एक आपका कर्नाटक हो गया, और एक आपका थोड़ा केरला से भी पूछ सकते हैं। तो मतलब ये कुछ कुछ तो ऐसे हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको तो ज़रूर पढ़िएगा।
आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Pench national park is located in. जो पेंच नेशनल पार्क है वो आपका कहाँ लोकेटेड है? मैंने आपको समझाया था कान्हा, कान्हा के ऊपर हम क्या लगाते हैं, मोर के पैच लगाते हैं, तो ये हमने कहाँ से कैसे पढ़ा था। तो ये ऑप्शन आपके पास है Madhya Pradesh, Maharashtra, Haryana, none of these. तो जो आपका सही आंसर है वो क्या होगा आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। फाइव सेकेंड का टाइम आपको दिया जाता है। तो इसका आपका सही आंसर हो जाता है मध्य प्रदेश। जो पेंच नेशनल पार्क है या कान्हा नेशनल पार्क है ये आपका कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका गंगोत्री नेशनल पार्क। तो गंगोत्री नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है? ऑप्शन आपके पास है उत्तर प्रदेश में है, वेस्ट बंगाल में है, उत्तराखंड में है या कुछ भी नहीं है। तो आपका सही आंसर क्या होगा वो आप बताएंगे। तो इसका सही आंसर आपका हो जाता है उत्तराखंड। आपका नंदा देवी हुआ, गंगोत्री हुआ, राजाजी नेशनल पार्क हुआ, आपका फ्लावर ऑफ वैली हुआ या आपका जिम कॉर्बेट हुआ, ये सब कहाँ आ जाते हैं? ये आपके गंग, सॉरी गंगोत्री नहीं, सॉरी उत्तराखंड में आ जाते हैं। कहाँ आ जाते हैं? उत्तराखंड में आ जाते हैं सारे नेशनल पार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Mahatma Gandhi marine national park. I think ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। Mahatma Gandhi marine national park हमने आपको बताया था कि ये आपका अंडमान एंड निकोबार के अंदर पाया जाता है। और दूसरा आपका सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क भी अंडमान निकोबार के अंदर ही आपको मिलता है। तो ये चीज़ें आपको अंडमान निकोबार से रिलेटेड याद रखनी होंगी और जितने भी बटन से रिलेटेड नेशनल पार्क हैं वो भी आपको अंडमान एंड निकोबार में देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है वाल्मीकि नेशनल पार्क हमारा कहाँ पर है? वाल्मीकि नेशनल पार्क के लिए आपका ऑप्शन है बिहार में है, उत्तराखंड में है, वेस्ट बंगाल में है या कहीं भी नहीं है। तो आपका कोई सा भी नहीं है मतलब इनमें से। तो आप सही आंसर बताइए कि सही आंसर आपका इसका क्या होगा। तो आपके पास फाइव सेकेंड का टाइम मिलता है आपको। तो इसका सही आंसर आपका हो जाता है बिहार। जो आपका बिहार है ये आपका करेक्ट है। जो वाल्मीकि नेशनल पार्क है वो आपको बिहार में देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है? बिहार में आपको वाल्मीकि नेशनल पार्क देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Kanha national park is located in. जो आपका कान्हा नेशनल पार्क है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो जो आपका कान्हा नेशनल पार्क की ऑप्शन है वो आपके पास केरला में है, असम में है, या फिर मध्य प्रदेश में है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं है। तो अभी मैंने आपको बताया था कान्हा के ऊपर हम पैंच लगाते हैं, तो कान्हा हमने पैंच कहाँ पढ़ा था? पैंच हमने पढ़ा था मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश और कान्हा और पैच ये तीनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं। तो कान्हा नेशनल पार्क हमारा कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। तो आई होप कि आपको पता चला होगा कि कैसे क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक बार फिर से मैं आपको कुछ मध्य प्रदेश से रिलेटेड, आपके वेस्ट बंगाल से रिलेटेड जो आपके नेशनल पार्क हैं उन्हें रिवाइज करा देती हूँ, जिससे कि आपको उनमें कंफ्यूजन ना हो। अक्सर हम उन्हें ही भूल जाते हैं क्योंकि वो हमारे थोड़ा ज़्यादा नेशनल पार्क भी रहते हैं थोड़ा, इसलिए हम भूल जाते हैं। जैसे वेस्ट बंगाल में आपका, आपको याद रखना था सुंदरबन नेशनल पार्क आपका वेस्ट बंगाल में है। कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में आपका सुंदरबन नेशनल पार्क है। ये आपको इम्पोर्टेंट था, ये आपको याद रखना था। दूसरा, उत्तराखंड में आपने देखा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो मैंने दिए थे वो उत्तराखंड से आपके थे। आपके, आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क हो गया, जिम कॉर्बेट इसे ही बोलते हैं, गंगोत्री हो गया, आपका नंदा देवी हो गया, आपका राजा जी हो गया, आपका वैली ऑफ फ्लावर हो गया। तो देखिए इतने सारे क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, बट आएगा तो एग्जाम में एक या दो ही क्वेश्चन, बट आपको याद सब कुछ रखना पड़ता है। तो उत्तराखंड का आप एक भी नेशनल पार्क मतलब ऐसा मत करिए कि नहीं से नहीं पढ़ते, तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको याद रखने होंगे। नंदा देवी हो या गंगोत्री हो या जिम कॉर्बेट हो या फिर राजा जी हो या वैली ऑफ फ्लावर हो, ये सब आपका कहाँ आएगा? आपका उत्तराखंड में आएगा। और उत्तर प्रदेश का मैंने आपको बता ही दिया, एक ही है दुधवा नेशनल पार्क, आपको याद रखना है। और आपका इम्पोर्टेंट था एक आपका लद्दाख में हेमिस नेशनल पार्क इम्पोर्टेंट है, ये आपको याद रखना था। नेक्स्ट आपको मैंने राजस्थान का बताया था, तो देखिए रणथंभौर नेशनल पार्क से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। और सरिस्का भी आप याद रखेंगे राजस्थान के लिए। और सिक्किम में कंचनजंगा नेशनल पार्क आपका बहुत मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बात करी जाए तो देखिए उड़ीसा में सिमलीपाल नेशनल पार्क आपको पढ़ाया क्वेश्चंस में, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे आपका मणिपुर में आपका काबुल रमजाओ नेशनल पार्क, ये आपका मणिपुर में इम्पोर्टेंट है।
आ जाते हैं मध्य प्रदेश में। देखिए मध्य प्रदेश का मैं कह रही थी आपसे कि मध्य प्रदेश के हुए, आपके उत्तराखंड के हुए, ये सब आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सिक्किम का हुआ, वो हमने पढ़ लिया। तो मध्य प्रदेश में आपका बांधवगढ़ हुआ, आपका इंदिरा हुआ, आपका पैंच हुआ, कान्हा हुआ, माधव हुआ, संजय नेशनल पार्क हुआ, सतपुरा नेशनल पार्क हुआ, वन विहार नेशनल पार्क हुआ। तो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क भी मध्य प्रदेश में है और पूछने के लिए क्वेश्चन में आ जाए तो यहाँ से पूछ सकते हैं। तो कान्हा और पैंच तो आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए मध्य प्रदेश। साथ में माधव को भी इसके साथ याद करिए, सतपुरा, वन विहार, बांधवगढ़ ये एक साथ याद करिए। बस आपको ये याद तो करना ही पड़ेगा क्योंकि अब इसके लिए क्या मतलब कुछ ट्रिक ऐसी माइंड में आती नहीं है, तो आपको ये याद करना है, मतलब आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो कुछ ना कुछ चीज़ें तो आपको याद भी करनी पड़ेंगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश आपके लिए। नेक्स्ट केरला में आपको मैंने बताया था कि हम प्रेयर करते हैं, साइलेंटली करते हैं। प्रेयर कैसे करते हैं? साइलेंटली करते हैं, तो केरला में करते हैं। तो पेरियर और साइलेंट वैली नेशनल पार्क आपको केरला में मिलता है। कर्नाटक में आपका बांदीपुर नेशनल पार्क जो है ये इम्पोर्टेंट है और आपका नागरहोल नेशनल पार्क आपका इम्पोर्टेंट है। ये कर्नाटक के लिए आपको ज़रूर याद रखना है। नेक्स्ट जम्मू एंड कश्मीर में ये मैंने आपको बोला था कि इसमें आप बताएंगे कि ये दाचीगाम नेशनल पार्क जो है ये आपका कहाँ पर है। और गुजरात में आपका गिर नेशनल पार्क है, ये आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और आपका असम का काजीरंगा नेशनल पार्क आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो आज की वीडियो में हमने आपसे जो भी इम्पोर्टेंट था नेशनल पार्क से रिलेटेड वो सब आपसे डिस्कस किया और ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर नेशनल पार्क से क्वेश्चन आता है तो यहीं से फंसेगा। तो अब आपका काम है कि आपको करना क्या है। अगर आपने नोट्स प्रिपेयर नहीं किया है साथ के साथ तो आप पहले नोट्स बनाएं इन सभी नेशनल पार्क के और इन्हें एक अच्छे से डेकोरेट करके पेपर पे लगा के अपने बेडरूम में लगा लो और जैसे ही आंखें खुले अगर सामने देख रहे हो तो बस उन्हें पढ़ते रहो, क्योंकि ये एकदम से आपको याद नहीं होते हैं। जब सामने दिखता रहेगा तो आपको दिखता रहेगा। चार पांच नेशनल पार्क भी आप सुबह शाम में नज़र मारेंगे तो आपको याद हो जाएंगे। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि खाली वीडियो देख के आपको लर्न हो जाएगा तो आप कुछ टाइम बाद भूल जाओगे। तो इसलिए आपको एक तो ज़रूर काम करना चाहिए, जब आप वीडियो देख रहे हैं तो आप अपना नोट करिए साथ के साथ। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए वीडियो को। Thank you so much.